हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? सब लोग ठीक हैं? तो फ्रेंड्स ठंड तो बढ़ गई है क्योंकि टोपी अब लग गया है सर पे, तो समझ सकते हैं कितनी हो सकती है ठंडी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज हम लोग देखते हैं अपना Number system का 37 यानी सैंतीसवां भाग, जो कि आज भी इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ओके फ्रेंड, तो देखिए हमारा आज का पहला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर एग्जाम में अधिकतर ये क्वेश्चन मिलता है देखने को। देखिए, तीन क्रमागत संख्याओं का योग बीच वाली संख्या से 332 अधिक है, तो बीच वाली संख्या क्या है? तो फ्रेंड्स हम देखिए, तीन क्रमागत संख्याओं की बात हो रही है, यहाँ पे तीन क्रमागत यानी सीक्वेंस में संख्याओं की बात हो रही है। तो देखिए पहली संख्या क्या होगा, मान लेते हैं हम यक्स, ठीक है, यहाँ लिख दिए माना। पहली संख्या क्या मान लिया हम, यक्स, दूसरी संख्या प्लस यक्स प्लस वन, और तीसरी संख्या क्या ले लेंगे, यक्स प्लस टू, ठीक है, समझ रहे हैं। और क्या इसमें देखिए, तीन क्रमागत संख्याओं का योग बीच वाली संख्या से 332 अधिक है, यानी बीच वाली संख्या इस संख्या की बात हो रही है, तो तीन क्रमागत संख्याओं का योग बीच वाली संख्या से दो सौ तीन सौ बत्तीस अधिक है। तब हम क्या करेंगे कि इसमें लिखेंगे माइनस किससे, बीच वाली संख्या से, तो x प्लस वन बराबर कितना हो जाएगा, तीन सौ बत्तीस। बस यही स्टेप आपको समझना है, ये समझ जाएंगे तो क्वेश्चन को यूं एकदम चुटकी में कर लेंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन क्रमागत संख्याओं का योग, तीन क्रमागत यानी x, x plus one, x plus two, तीन क्रमागत संख्याओं का योग बीच वाली संख्या से, यानी बीच वाली संख्या x प्लस वन से कितना अधिक है, 332 अधिक है। तो क्या कर देंगे, x प्लस वन से क्या है, अधिक है ना, तो इसको माइनस कर लेंगे इसमें। अब देखिए x प्लस वन ये माइनस में है, x प्लस वन ये प्लस में है, ये क्या हो गया आपस में कैंसिल आउट हो गया। X और x कितना हो गया, टू एक्स प्लस दो है यहाँ पे तो ऑलरेडी दो हो जाएगा, बराबर किसके हो जाएगा, 332 के, समझ रहे हैं। अब देखिए दो को हम पक्षांतर कर देंगे तो यहाँ हो जाएगा टू एक्स बराबर 332, इस दो को हम इसमें से माइनस कर लेंगे तो अब हो जाएगा हमारा टू एक्स बराबर कितना हो गया 330, और x बराबर कितना हो गया 330 बटा में दो गुणा में है तो चला आएगा बटे में, दो से भाग दे दिए, कितना आ गया 165, यानी इस x की वैल्यू कितना निकल के आ गई 165। और हमसे पूछ क्या रहा है, तो बीच वाली संख्या क्या है, हमसे बीच वाली संख्या पूछ रहा है, you mean ये संख्या था, ये बीच वाली संख्या क्या है x प्लस वन।
बीच वाली हमसे यानी ये संख्या पूछ रहा है एक्स प्लस वन, तो एक्स की वैल्यू कितना है? एक सौ, यहाँ लिख दे रहा है एक्स प्लस वन बराबर, बीच की वैल्यू पूछ रहा है हमसे तो एक्स प्लस वन, एक्स की वैल्यू कितना आया है? एक सौ पैंसठ और प्लस वन, मतलब बीच वाली संख्या एक्स प्लस वन बराबर हमारा कितना हो जाएगा? एक सौ छाछठ, और यही हो गया हमारा करेक्ट आंसर। यानी बीच वाली संख्या क्या है? इस क्वेश्चन की बीच वाली संख्या है एक सौ छाछठ। समझ गए इस क्वेश्चन को, नोट करिए। ओके फ्रेंड, तो देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी हमको अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है। तो देखिए, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग पंद्रह है, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग पंद्रह है, यदि संख्या के अंकों को पलट दिया जाए तो संख्या तीन के वर्ग से बढ़ जाती है, तो वह संख्या क्या है? तो फ्रेंड देखिए क्या कह रहा है हमें, दो अंकों की संख्या जिनका योग कितना है? पंद्रह, पंद्रह है, तो मान लेते दो अंकों की संख्या कोई भी हो सकती है, छियानवे जोड़ रहे हैं तो ये भी क्या हो रहा है? नौ प्लस छः बराबर पंद्रह ही हो रहा है। आठ और सात जोड़ रहे हैं तो ये भी क्या हो रहा है? पंद्रह भी हो रहा है। और सात और आठ को जोड़ रहे हैं तो ये भी क्या हो रहा है? पंद्रह। तो इस तरह से हम इसको नहीं पकड़ पा रहे हैं कि ऑप्शन हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसको हम ऑप्शन से कितने चुटकी में और आसानी से सॉल्व करेंगे। तो क्या कह रहा है देखिए पहले क्वेश्चन को, ऊपर का छोड़िए, दो अंकों की संख्या यानी हर संख्या क्या है? दो अंकों की है जो कि पंद्रह हो रहा है जिनको जोड़ने पे, तो इसको छोड़िए। अब दूसरा टेक्निक इसमें देखिए कैसे आप इसको पकड़ेंगे इस तरह के क्वेश्चन को। यदि दो अंकों की संख्या पंद्रह, यदि संख्या के अंकों को पलट दिया जाए तो संख्या तीन के वर्ग से बढ़ जाती है। समझ रहे हैं, संख्या पलटेंगे तो अंक पलट जाएंगे जिसमें हम तीन का वर्ग जोड़ेंगे। तो कितना है, एक एक ऑप्शन को चेक कर लीजिए। पहले मान लेते हैं सिक्सटी नाइन प्लस तीन का वर्ग कितना हो रहा है, नौ हो रहा है, तीन का वर्ग कितना हो जाएगा नौ, उनहत्तर में प्लस नौ करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ दूना अठारह और छः और एक सात हो जा रहा है। तो ये संख्या होगा नहीं होगा, संख्या पलट क्या रहा है, यहाँ उनहत्तर है यहाँ अठहत्तर हो गया, तो इसको हम नहीं ले पाएंगे, ये ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल नहीं होगा। चलिए इस लास्ट वाले को चेक करते हैं, सेवेंटी एट प्लस तीन का स्क्वायर, तीन का वर्ग बढ़ रहा है ना, तो अठहत्तर प्लस नौ कितना हो गया, आठ दूना सोलह और एक सत्रह और सात एक आठ। ये देखिए ये संख्या पलट गया, हो गया कि नहीं? तो ये हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन फोर। कितना आसानी से हमने इस चीज को पकड़ लिया, समझ पा रहे हैं? नहीं समझे ना, फिर से समझिए। देखिए दो अंकों की एक संख्या है, ठीक, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग पंद्रह है, यानी कोई संख्या है जो दो अंकों से मिलकर बनी है और उन दोनों अंकों का योग कितना है, पंद्रह है। तो अगर इसको हमें ऑप्शन से सॉल्व करना है तो देखिए हम कैसे करेंगे। तो पहले समझ लीजिए, दोनों अंक है जिनको जोड़ेंगे तो हमारा योग पंद्रह होगा। तो भाई इसमें हर ऑप्शन का जो योग है वो पंद्रह हो रहा है, आठ और सात पंद्रह हो रहा है, नौ और छः पंद्रह हो रहा है, सात और आठ पंद्रह हो रहा है, नौ छः पंद्रह हो रहा है। तो हम इस तरह नहीं पकड़ पा रहे हैं। तो अगला स्टेप, एक स्टेप और बढ़ जाइए।
पंद्रह है, यदि संख्या के अंकों को पलट दिया जाए तो संख्या नौ के वर्ग से बढ़ जाती है। अगर हम संख्या को अंक को पलट दें, अगर संख्या के अंक को हम पलट दें तो ये क्या हो जाएगा, नौ का वर्ग बढ़ जाता है। इसमें नौ का वर्ग बढ़ जाता है यानी प्लस नाइन बढ़ जाता है। तीन का वर्ग, तीन के वर्ग का क्या मतलब हुआ, नौ। और ये क्या कह रहा है, यदि हम इस संख्या को यानी इस अठहत्तर को अगर हम पलट देंगे तो संख्या नौ का वर्ग बढ़ जाता है यानी नौ। तो हम क्या करेंगे, इस अठहत्तर में आप सीधा नौ को जोड़िए, कितना आ गया, जब नौ जोड़ेंगे तो ये संख्या के जो है पलट जाएगी। तो नौ जोड़ेंगे तो कितना हो गया, आठ दूना सोलह और एक सत्रह, नौ एक नौ एक और ये आठ, एटी सेवन हो गया, संख्या पलट गया। यहाँ पे सात और आठ था, यहाँ पे क्या हो गया आठ और सात। तो समझ गए इस तरह का ऑप्शन को हम लोग कैसे पकड़ेंगे ना, समझ गए ना, नोट करिए। फ्रेंड देखिए हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है और हमसे क्या पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए सात संख्याओं का योग 245 है, सात संख्याओं का योग 245 है। यदि प्रथम तीन संख्याओं का औसत 24 तथा अंतिम तीन संख्याओं का औसत 42 है तो चौथी संख्या क्या है, ठीक है, हमसे ये पूछा है, ठीक है। तो देखिए हम बताते हैं, चौथी संख्या बराबर सात संख्याओं का औसत हमें कितना दिया हुआ है, 245, ठीक है। और अंतिम तीन संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है, माइनस कर लेंगे, अंतिम तीन संख्याओं का औसत कितना दिया हुआ है 24, यानी तीन गुणे चौबीस प्लस अंतिम, ये था तीन प्रथम जो है पहली संख्या थी, यानी प्रथम तीन संख्या का औसत कितना है तीन गुणे चौबीस हो गया, और अंतिम तीन संख्याओं का औसत कितना है बयालीस है, तीन गुणे बयालीस। अब ये सोच रहे हैं कि हम तीन से गुणा क्यों कर रहे हैं, तो भाई औसत है तो औसत में जितनी संख्याएं होती है उससे हमें गुणा करना होता है। अब देखिए 245 है हमारे पास, सात संख्याओं का ये योग है और इसमें कितना दिया है, तीन का औसत कितना हो गया, तीन संख्याओं का चौबीस या बहत्तर, अब प्लस कितना हो गया तीन दूना छः, चार तीन बारह, एक सौ छब्बीस बराबर दो सौ पैंतालीस माइनस, अब इसको ऐड कर लेते हैं, छः दो आठ, सात दो नौ और एक, कितना हो गया एक सौ अंठानवे। अब इसको हम माइनस कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा पाँच, आठ में से ये हो गया पंद्रह, आठ सात पंद्रह, ये बच गया एक, इसमें दे दिए नौ चार तेरह और एक का एक कैंसिल। अब इसमें से माइनस कर लिए तो हमारे पास क्या आ गया सैंतालीस बच रहा है, और ये सैंतालीस क्या है चौथी संख्या, जो कि हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। देखिए सात संख्याओं का योग कितना दिया है 245। यदि प्रथम तीन संख्याओं का औसत, औसत का मतलब होता है जितनी संख्याएं उतने नंबर से गुणा करना होता है, तो तीन संख्याओं की बात हो रही है, औसत कितना है 24, तो तीन गुणे चौबीस प्लस, अ, अंतिम तीन संख्याओं का औसत बयालीस, तो बयालीस, इन दोनों को जोड़ के हम इसमें से घटा लेंगे तो चौथी संख्या निकल आएगा। समझ गए? तो नोट करिए।
ओके गाइस, तो देखिए हमारा अगला क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन लोग देख के इसको हल्के में ले लेते हैं, लेकिन कभी-कभी खोपड़ी घूम जाता है जब एग्जाम में चला आता है तो, समझ रहे हैं कि नहीं। जैसे आजकल एनटीपीसी के बच्चों का दिमाग घूम गया है, रेलवे वालों ने भाई काफ़ी नाइंसाफ़ी कर दिया, किसी किसी को पाँच पाँच जगह सिलेक्शन मिल गया है, किसी को कहीं नहीं मिला है। तो भाई हम देख रहे हैं कि आजकल सभी टीचर इस मुद्दे पे उतरे हुए हैं, भाई सबका समर्थन है। तो जाहिर सी बात है कि एक हम भी शिक्षक हैं तो हमारा भी समर्थन है बच्चों के लिए, ठीक है। तो आप लोग रेडी रहिए और आप लोग धरना प्रदर्शन करते रहिए, सारे शिक्षकों का सहयोग आप लोग के साथ है और आप लोग के साथ अन्याय कभी नहीं होने देगा, न्याय आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो लगे रहिए और धरने प्रदर्शन करते रहिए, ओके। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन, और हम लोग सब साथ हैं, दोस्त मित्र भाई बंधु, घबराने का नहीं, सबका समर्थन है, ठीक है। रेलवे को एक ना एक दिन झुकना ही पड़ेगा इस चीज़ के लिए, समझ रहे हैं ना। चलिए आगे देखिए, एक संख्या को तेरह से गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल का प्रत्येक अंक पांच हो जाता है। यानी मान लेते हैं हमारे पास कोई संख्या है x, अगर उसमें हम तेरह से गुणा करते हैं, x में अगर हम तेरह से गुणा करते हैं तो इसका जितना भी गुणनफल निकल के आता है वो सारे अंक कितने हो जाते हैं, पांच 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 पांच, चाहे आप जितना ले लें, ठीक। प्रत्येक अंक क्या हो जाता है, पांच। तो वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी, हमें यही बताना है कि वो छोटी संख्या क्या होगी जिसमें गुणा किया जाएगा तो हर अंक पांच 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 हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें हम इस तेरह से यानी x बराबर पांच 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 पांच, आप जितना मन लिख सकते हैं, कोई जरूरत नहीं, इसे चार पांच अंक तक लिख के हमें देख लेना। और तेरह यहाँ पे गुणा में आ जाएगा बटे में, और इस तेरह से हम क्या करेंगे, भाग दे देंगे। तेरह से भाग देंगे, जो आंसर निकल के आएगा वही छोटी से छोटी क्या होगी, संख्या हो जाएगी। बयालीस सात सौ पैंतीस, जब भाग देंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और यही आपकी वो छोटी से छोटी संख्या हो जाएगी। समझ गए? बहुत ही इजीली क्वेश्चन है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर रहना चाहिए। कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है तो दिमाग घूम जाता है यार कि हम करें तो करें क्या, क्योंकि पता ही नहीं है तो करेंगे क्या। बैठे रहते हैं दो चार मिनट सोचेंगे, हाँ ए बी क्या सी, टिक दिए तो टिकने से नहीं होगा दोस्त, कॉन्सेप्ट को पढ़ना पड़ेगा ना। तो हर क्वेश्चन को करते चलिए, देखते चलिए, चाहे छोट। देखिए एक शक्तिमान आता था, ठीक है, पहले आप लोग देखे होंगे शक्तिमान, तो उसमें <clears throat> समझाता था कि गंगाधर जो था, छोटी छोटी मगर मोटी बात है। आज भी हम लोग पढ़े लिखे हैं, इतना सब लोग पढ़ा लिखा है, ऐसा नहीं है भाई दुनिया में सब पढ़ा है, कोई थोड़ा कम है कोई ज़्यादा है, लोग समझते हैं कि पूरा हम इतिहास जान गए हैं, पूरा ब्यौरा जान रहे हैं एकदम, हमसे कोई क्या पूछेगा। अक्सर जो पूछने वाला होता है, जो चालाक व्यक्ति होता है, वो क्या करता है, वो एकदम आपको वन टू थ्री नर्सरी के जी का क्वेश्चन धीरे से दाग देगा और आप उसमें फंस जाएंगे फुस, क्योंकि भाई आप हाई लेवल की तैयारी में आप सोचते हैं कि हमसे कोई कितना ज़्यादा पूछेगा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा हाई लेवल पर कुछ पूछेगा, लेकिन ज़्यादातर लोग लोअर लेवल पे ही पूछ देते हैं। अब भाई हम तो आगे बढ़ते चले जाते हैं और पीछे की चीज़ें छूटते चली जाती हैं, इसलिए हम लोग पकड़े जाते हैं और वहाँ हम लोग को क्या मिल जाता है, लड्डू। यही कहते हैं, मार सारे क्या पढ़ रहा है जी, तुमको कुछ आ ही नहीं रहा है, फलाना वाला लड़का तेज नहीं है, कुछ नहीं पढ़ा है, चला गया इंटर में, पढ़ा जैसे होंगे, समझ रहे हैं। तो इसलिए छोटी छोटी चीज़ों को कैप्चर करते चलिए और हर चीज़ को जानने की कोशिश करिए। देखिए भाई, पढ़ाई मुझे पता है कि सब लोग नौकरी के लिए ही पढ़ते हैं भाई, ठीक है, और जाहिर सी बात है भाई सब पढ़ना चाहते हैं नौकरी के लिए और यही काम है। लेकिन पढ़ाई पढ़ रहे हैं सही बात है, नौकरी के लिए ही पढ़िए, जी जान लगे कि पढ़िए, लेकिन पढ़ाई का मतलब ये नहीं है कि अगर आपको नौकरी मिला तो वो व्यर्थ हो जाएगा। वो पढ़ाई आपको हमेशा काम आएगा। उसी पढ़ाई के दम से आप यार सरकारी नौकरी में कमाने जाते हैं चालीस से पचास अगर आपको चाहें तो उसी पढ़ाई के दम से लाखों रुपए कमा सकते हैं, अगर आपके पास नॉलेज है तो। समझ रहे हैं? तो इसीलिए कहा गया है कि विद्या कभी भी बंजर नहीं होती है। अरे नौकरी लगा लगा ठीक, नहीं लगा तो यार आगे बढ़ो किसी और चीज़ के लिए। दुनिया में बहुत सी चीज़ें हैं भाई, बैठ के अपसेट मत हो, बढ़ते रहो। ओके, तो चलिए नोट करिए फ्रेंड। देखिए ये क्वेश्चन हाई लेवल का है जो कि एसएससी सीजीएल में पूछा हुआ है दो हज़ार सत्रह उतरह, दो हज़ार सत्रह में पूछा था और 2019 में भी ये एग्जाम में शायद आया ही था। तो देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं और क्यों, कितनी आसानी से। देखिए यदि यम और यन पूर्ण संख्या हो तथा यम के पावर यन बराबर कितना हो 121 हो तो यम माइनस वन के पावर यन प्लस वन का मान क्या होगा। यानी हमसे मान पूछा है यम माइनस वन के पावर यन प्लस वन। तो पहले हम क्या करेंगे, हमें पहले चाहिए भाई एम और एन, हमें तो पता नहीं है कि एम और एन क्या है, है कि नहीं। तो हम कहें कि अगर यम के पावर एन बराबर कितना दिया है 121, तो हम यम के पावर एन को लिख सकते हैं 11 का स्क्वायर, लिख सकते हैं कि नहीं, लिख सकते हैं ना। यम के पावर एन है यहाँ पे, तो हम 11 का स्क्वायर लिख सकते हैं, बराबर कितना आ जाएगा 121 आ जाएगा कि नहीं। अब देखिए तो पावर कितना हो गया, अब यहाँ पे देख लीजिए, पहले m की वैल्यू आ गई नीचे 11 और n की वैल्यू आ गई 2, तो m बराबर कितना हो गया 11 और n बराबर कितना आ गया 2।
समझ पा रहे हैं ना? यम के पावर एन की वैल्यू हमें कितना दिया हुआ है, 121 दिया हुआ है। तो एम के पावर एन बराबर हम लिख सकते हैं 11 का स्क्वायर, 11 का स्क्वायर करेंगे तो 121 ही होगा। तो यहाँ पे एम यानी आधार हमको मिल गया, एम बराबर क्या मिल गया, 11 मिल गया, और एन बराबर कितना मिल गया, 2 मिल गया। अब बस इस वैल्यू को हमको इसमें पुट कर देना है। क्या हमको बताना है, एम माइनस वन के पावर एन प्लस वन। तो देखिए क्या हो रहा है इस पे, एम कितना है हमारा 11 माइनस एक है, ठीक, power n plus one, n कितना है दो, दो प्लस वन बराबर एक में से ग्यारह में से एक घटाएं कितना हो गया दस, और दो में एक जोड़ दिए कितना हो गया दस के पावर तीन बराबर दस के पावर तीन का मतलब घनमूल हो गया। तो दस के पावर तीन करेंगे तो एक दो तीन, एक हजार, यही हो जाएगा आपका आंसर। यम माइनस वन के पावर एन प्लस वन का मान कितना हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा। समझ गए दोस्त? तो कैसा लगा ये क्वेश्चन आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, बहुत अच्छे तरीके से बताया है आपको, ठीक है, समझ गए होंगे। अब वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो Channel ko like share subscribe करते चलिएगा, बढ़ाते चलिएगा। क्यों? क्योंकि भाई हम भी यूट्यूब पकड़े हैं आप ही लोगों के लिए, ना कि फ्री में ऐसे बैठ के बक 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 बड़बड़ाने के लिए। फ्री में बड़बड़ाना है, पैसा नहीं चाहिए हमें आपसे, लेकिन कोई तो होना चाहिए ना देखने वाला, है कि नहीं भाई। मेरा देखिए, मेरे पास नॉलेज है जो भी है, थोड़ा बहुत 50 ग्राम 100 ग्राम जो भी है, मैं चाहता हूं इस चीज़ को शेयर करूं ताकि आपके जॉब में वो काम आ सके, समझ रहे हैं ना, इसीलिए। तो ओके फ्रेंड्स, तो मिलते हैं कल अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय।